जंगल में एक शेर था एक तालाप की किनारे वो शेर सोया हुआ था अचानक से एक आवास सुराई दे रही थी और शेर की मींद में बाधा डाल रही थी वो आवास लगातार तालाप की अंदर से आ रही थी वहाँ एक मेंड़क था शेर को पता चल गया कि ये आवास एक मेंड़क निकाल रहा है वो शेर गुसे से तालाप की तरफ आगे बढ़ा और चलाप मार कर उस मेंड़क को बहर निकाला मेंड़क को अपनी गलती का एहसास हुआ पर शेर ने नेटक को पकड़ लिया और उसे मार दिया इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें अपने से शक्तिशाली से छेड़ खानी नहीं करनी चाहिए इससे हमारा ही नुकसान होता है अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद